देश में इस वक्त चुनाव का ज़बरदस्त माहौल है और इस साल पाँच राज्यों में चुनाव होने जा रहा है। ऐसे में कर्ज माफी का मुद्दा फिर से जोर पकड़ रहा है। हम बात कर रहे हैं राजस्थान के मुख्यमंत्री ashok gehlot की, जो इस समय किसानों को कर्ज माफी करके बड़ी राहत देने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं। वीडियो ज़बरदस्त होने वाली है, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और कमेंट करके बताएं कि कर्ज माफी होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। हम बात कर रहे हैं 3 लाख किसानों का 6,000 करोड़ रुपए का एनपीए लोन माफ कराने की जुगत में सरकार लगी हुई है। सहकारी के बाद अब सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों का लोन माफ करने की तैयारियां शुरू हो चुकी है। कर्ज माफी के लिए एक फार्मूला ashok gehlot ने तैयार किया है। वही बात करें तो 6018 करोड़ रुपए का लोन एनपीए है सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों का, और 600 करोड़ रुपए यानी कि 10% सरकार देगी और 90% बैंक माफ करेगी। ये फार्मूला ashok gehlot का इस समय सामने आ रहा है। तो इससे पहले अगर बात करें तो 14,000 करोड़ का जो लोन है वो पहले ही माफ़ किया जा चुका है। सेंट्रल लेवल वेकर्स कमेटी की बैठक में राज्य सरकार ने बताया था कि प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बनने के बाद ऋण माफी के आदेश जारी कर दिए थे और अब तक 14,000 करोड़ रुपए का सहकारी बैंकों का कर्ज माफ किया गया था। इसमें अगर बात करें तो पिछली भाजपा सरकार का भी 6,000 करोड़ रुपए का कर्ज सम्मिलित था और राज्य सरकार की घोषणा के अनुसार 30 नवंबर 2018 की जो एनपीए घोषित राष्ट्रीयकृत बैंक है उसमें कृषक के खातों में कर्ज माफ करके शेष राशि शामिल हो गई थी। तो इस तरीके से ये योजना है और राष्ट्रीयकृत बैंकों को जो cm ashok gehlot है उन्होंने किसान कर्ज माफी का फार्मूला सुझाया है। तो बैंक 90% ऋण माफ करे और शेष सरकार वहन करेगी। ये फार्मूला ashok gehlot ने किसानों के लिए दिया है और इस समय चुनाव का माहौल है और ज़बरदस्त किसानों पर राजनीति चल रही है। हम बात कर रहे हैं राजस्थान की। ashok gehlot ने राष्ट्रीयकृत बैंकों को भी किसानों की कर्ज माफी का प्रस्ताव दिया है। सरकार ने इसके लिए बैंकों को एकमुश्त ऋण माफी योजना का प्रस्ताव भेजा है। सरकार ने बैंकों को जो फार्मूला भेजा है उसके अनुसार बैंकों को 90% ऋण माफ करना है और जो 10% बचता है उसे सरकार माफ करेगी। सोमवार को राज्य स्तरीय वेकर समिति की एक सौ इक्यावनवीं बैठक में नाबार्ड की राज्य स्तरीय ऋण संगोष्ठी में मुख्यमंत्री ashok gehlot ने कहा कि इस प्रस्ताव को लागू कर राष्ट्रीयकृत बैंक कर्ज माफी में राज्य सरकार का सहयोग करें। बता दें कि सरकार सहकारी बैंकों से 25 लाख किसानों का 14,000 करोड़ रुपए का ऋण पहले ही माफ करा चुकी है। तो आपको बता दें कि इस समय कर्ज माफी का जो मुद्दा है फिर से शुरू हो चुका है। राजस्थान में तो इस बार जो चुनाव है वो सिर्फ कर्ज माफी पर कांग्रेस लड़ रही है। ऐसे में अब देखना होगा कि मध्य प्रदेश में क्या कर्ज माफी का मुद्दा उठता है या नहीं। वीडियो अच्छी लगी तो इसे शेयर जरूर करें और कमेंट करके अपनी प्यारी राय जरूर दीजिए, क्योंकि वीडियो हमने कर्ज माफी के ऊपर सटीक बनाई है।